कल बड़ा संयोग है, आज jitu patwari जी जुड़े हैं, कल पंडोखर जी जुड़े हुए थे, उससे पहले पंडोखर जी का ट्वीट भी बड़ा चर्च-, चर्चाओं में रहा। किसी ने पूछ लिया जीतू जी के चाहने वालों ने, पूर्व मंत्री भी हैं आप, कि भाई कितने से जीतेंगे वो, उन्होंने कहा कि चालीस हजार। jitu patwari साहब, लगातार exit poll आ रहे हैं, कहीं कांटे की टक्कर है, कहीं एज नजर आती है और कहीं कांग्रेस पिछड़ती हुई जाती है। आपका रिएक्शन?
नहीं, कांग्रेस, मैं पहले तो exit poll का रिस्पेक्ट करता हूं, पर ये जितने भी आपके exit poll हैं, मुझे नहीं पता पिछली बार कितने पास हुए थे madhya pradesh के चुनाव के संदर्भ में, छत्तीसगढ़ के चुनाव के संदर्भ में, पर 135 सीट से ऊपर कांग्रेस पार्टी लेके आएगी madhya pradesh में। और जब मैं 135 सीट बोलता हूं तो ये मेरा वीडियो याद से आप संभाल के रखना कि उस दिन चलाने के लिए कि jitu patwari को कैसे पता चला कि 135 सीट से ऊपर आई थी, आएगी कांग्रेस की सीटें। तो मैं आपसे अनुरोध करता हूं, exit poll के नतीजों की मैं रिस्पेक्ट करता हूं, पर कांग्रेस पार्टी 135 सीट से ऊपर madhya pradesh में लेके आई।
सर, लेकिन अगर इतने लंबे शासन के बाद भी ये कहा जाए, जो exit poll से इतने तस्वीर का आप दावा कर रहे हैं, लेकिन जिस लहर की बात की गई थी वो लहर अनुमान में नजर नहीं आ रही है। क्या नहीं लगता कि अगर वो अंडर करंट होता या एंटी इनकम्बेंसी इतना हावी होता तो वो दिखता अनुमान में भी?
आपके exit poll क्या कहते हैं ये तो मुझे नहीं पता, ये दिख रहे हैं, पर भारतीय जनता पार्टी की जो आईबी की रिपोर्ट है वो 138 सीट कांग्रेस को बता रही है। जो इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है madhya pradesh शासन की वो 137 सीट कांग्रेस पार्टी की दिखा रही है। मैं मानता हूं कि हमारी कांग्रेस पार्टी की जो इंटरनल रिपोर्ट है, जो हमने सीट टू सीट में एक एक सीट का आकलन किया, वो 155, 145, 150 सीट से ऊपर जा रही है। तो मैं हमारे अपने आप पे भरोसा करूं या आपके exit poll पे भरोसा करूं?
नहीं, हम तो अलग-अलग exit poll की तस्वीर दिखा रहे हैं ना सर।
तो अलग-अलग exit poll कुल मिला के कांग्रेस पार्टी की सरकार बना रहे हैं 125 सीट तक। तो जब 125 से हमारा आकलन है 135 से ऊपर जाएगा, हमारी क्यों जाएगा? इसके लॉजिक है। भारतीय जनता पार्टी को वोट क्यों दे पब्लिक? आपको देना पड़े तो आप क्यों दो?
सर, 135 की बात आप कह रहे हैं, तो क्या
इसलिए कि हम सबसे बड़े कर्जदार हैं, इसलिए कि बेरोजगार है मेरा बेटा, नशा करता है मेरा बेटा, मेरी बहन का अपहरण हो गया, किस लिए वोट दे भाई? ये सवाल तो बनता है नहीं बनता है? घर घर में महंगाई है तो ये सवाल बनता है नहीं बनता है?
सवाल तो कई बनते हैं सर, लेकिन मेरा सवाल भी सुन लीजिए। मैं ये पूछना चाह रही थी आपसे कि 135 सीटों की बात आप कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि प्लान ए पर ही काम हुआ है, प्लान बी पर काम नहीं हुआ।
नहीं, प्लान ए और प्लान बी तो आप बताएंगे कौन सा है।
नहीं,
हमारा एक ही प्लान है, मध्य प्रदेश समृद्ध बनाना, उसमें कांग्रेस की सरकार बनाना।
विधायकों को लेकर आप बिल्कुल सेफ एंड साउंड है जो आएंगे
पाँच सौ, पाँच सौ परसेंट
500%, बाड़ेबंदी की आवश्यकता नहीं होगी।
मुझे नहीं लगता।
जी, और एक और सवाल यहाँ पर सर ये भी हो रहा है, ललित आपके मन में भी कोई सवाल हो तो। जी
जाहिर तौर पर jitu patwari जुड़े हो तो सवालों के लंबे सिलसिले होते हैं। पटवारी साहब, एक बात कही जाती है, राजनीति के जानकार कहते हैं आप नेता बनाते हैं, बीजेपी वाले उड़ा के ले जाते हैं। आप 135 बोल रहे हैं, जादुई आंकड़ा 116 का है। पिछले बार 20 लोगों का एक साथ हृदय परिवर्तन हो गया था, इस बार
पिछली बार हमारे पास ज्योतिरादित्य सिंधिया थे, इस बार हमारे पास कांग्रेस के पास jitu patwari है। अंतर को समझो।
ठीक
हमारे पास कमलनाथ है, दिग्विजय सिंह साहब है, हमारे एमएलए जिनको हमने टिकट दिया ठोंक बजा के दिया, हमने विश्वसनीय आइडियोलॉजी के लोगों को वोट टिकट दिया, और यही कारण है कि हम इतने विश्वास के साथ बात कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का कुशासन की अराजकता का समापन होने वाला है, कांग्रेस पार्टी का समृद्धि का मध्य प्रदेश का राज बनने वाला है, और आपको मैं शपथ में आमंत्रित करूंगा।
जी। जी, हमारे साथ कुछ गेस्ट भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं। रुद्र जी कुछ क्या पूछना चाहते हैं आपसे। जी
मैं ये कह रहा हूँ कि आपने अपना कंपैरिजन ज्योतिरादित्य सिंधिया से किया, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने आप को मुख्यमंत्री के चेहरा देखते थे मध्य प्रदेश का, तो क्या आप भी मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री का चेहरा देख रहे हैं क्या अपने आप को, कि अगर परिणाम जैसे आप कह रहे हैं आपके अनुकूल आते हैं?
ये, ये मैं
जी जी बोलिए।
वो मुख्यमंत्री का चेहरा अपने आप को स्वयंभू घोषित करके महत्वाकांक्षा दिखा के भाग गए, बीजेपी में मुख्यमंत्री बनने गए थे। हमारे को समृद्ध मध्य प्रदेश बनाना है। हमारे मुख्यमंत्री मंत्री पद प्रतिष्ठा अगर लेनी होती तो मैं भी उनके जैसा होता, मैं उनके जैसा नहीं हूं। इसलिए आपसे अनुरोध करना चाहता हूं कि हम मध्य, मध्य प्रदेश के बच्चे के जो नशा करता है उससे मुक्ति दिलाना चाहते हैं, कर्ज से मुक्ति दिलाना चाहते हैं, समृद्ध मध्य प्रदेश बनाना चाहते हैं। हमारा और उनका कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। वो बिके हुए थे, हम ठूके हुए हैं।
जी
सुनिए मैथिल जी कोई सवाल। जी
वैसे मैं jitu patwari जी को बहुत सम्मान करता हूँ और प्रशंसा भी करता हूँ, बहुत अच्छा कार्य करते हैं अपने क्षेत्र में।
104 से 124।
पिछली बार मैंने देखा था एक वीडियो कि भैया कांग्रेस को वोट मत दो, अपने बेटे को वोट दे दो, तो उस वक्त जीत के आए थे हमारे भाई साहब। लेकिन एक प्रश्न बहुत मन में उछल रहा है कि आपने अभी कहा आईबी की जो रिपोर्ट है वो 138 की है कांग्रेस के लिए, तो जरा सोर्स बताएंगे कि कौन सा सोर्स है? जैसे केजरीवाल जी अखबार में लिख के देते थे गुजरात के अंदर आईबी की रिपोर्ट है, इतनी सीटें हमें मिल रही हैं, क्या वही रिपोर्ट आपके पास भी आ गई क्या?
मैंने फिर से अभी इससे पहले बोला था 135 सीट से ऊपर कांग्रेस पार्टी की आएगी, 145, 155 तक भी जा सकती है।
नहीं, आईबी की रिपोर्ट के बताइए।
मेरा आपसे अनुरोध है, मेरी ये बात, ये वीडियो संभाल के रखना, तीन तारीख को काम आएगा कि jitu patwari ने तीन दिन पहले कहा था कि 135 से ऊपर आएगी
नहीं, आईबी की रिपोर्ट के बारे में पूछ रहा था जीतू जी मैं आपसे। अब सवाल का जवाब नहीं देना चाहते तो मैं क्या कर सकता हूँ, और सोर्स बता दीजिए ना।
तो आएगी।
जी, आईबी का आपने जिक्र किया, वो सोर्स जानना चाह रहे हैं।
सोर्स ये, ये एक वन मिनट, वन मिनट, हाँ बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं।
<laughs> जी।
ऐसा है कि जो अधिकारियों का रुख सरकार के बदलते ही बदलता है, तो जो आईबी के अधिकारी उनके पास, सीएम साहब के पास रिपोर्ट लेके गए थे और उनने फेंक दी थी, उन्हीं अधिकारियों ने हमें कहा कि सीएम को
बहुत बड़ा बयान दे दिया इन्होंने, बहुत बड़ा बयान दे दिया इन्होंने।
रिपोर्ट अब आ रही है तो आ रही है, तो जैसे अधिकारी उनके साथ है, सरकार बनेगी उनके भी साथ है।
जी जी, चलिए।
विश्वास सारंग जी भी हमारे साथ।